नमस्कार दोस्तों दोस्तों बाजरा एक ऐसी फसल है जिसे पशु और मानव दोनों के लिए उगाया जाता है। इसकी खेती मुख्य रूप से विकासशील देशों में की जाती है, लेकिन ये सूखे प्रभावित क्षेत्र में उच्च तापमान में भी आसानी से उगाया जाता है और इसीलिए इसकी खेती कई देशों में की जाती है। दुनिया भर में उगाए जाने वाले बाजरा की कई प्रकार की किस्में होती हैं और सबसे सामान्य किस्म को पेनिसेटम ग्लोकम कहा जाता है। भारत में इसकी खेती मुख्य रूप से राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, आंध्र प्रदेश और पंजाब में होती है। तो दोस्तों बात की जाए बाजरा के फ़ायदों के बारे में तो दोस्तों साबुत अनाज हमारे लिए सर्वोत्तम और समग्र खाद्य पदार्थों में से माने जाने लगे हैं। बाजरा जो है ये पोषक तत्वों से भरपूर ऐसा ही एक साबुत अनाज है जो अपने कई स्वास्थ्य लाभों के लिए बहुत अधिक पसंद किया जाने लगा है। विटामिन बी और कई खनिजों से भरपूर होने के अलावा बाजरे में एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं, जैसे कि फाइटेट, फिनॉल और टैनिन, और ये फाइटोन्यूट्रिएंट बाजरे के पोषक गुणों को और भी बढ़ाते हैं। बाजरे के सेवन से मिलने वाले मुख्य स्वास्थ्य लाभों की बात करें तो सबसे पहला फ़ायदा ये है कि ये दिल को सुरक्षित रखता है। दोस्तों यदि आप अपने दिल को सुरक्षित रखना चाहते हैं तो बाजरा का सेवन करें, क्योंकि बाजरा जो है ये मैग्नीशियम का एक समृद्ध स्रोत है जो कि ब्लड प्रेशर और दिल के दौरे के खतरे को कम करने के लिए एक महत्वपूर्ण खनिज है, खासकर धमनियां सख्त होने के मामले में यानी कि एथेरोस्क्लेरोसिस के मामले में। बाजरा जो है ये पोटेशियम का भी एक अच्छा स्रोत है जो कि अधिक रक्तचाप यानी कि अधिक ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए वाहिका विस्फारक यानी कि वाजोडायलेटर के रूप में काम करता है। ये ब्लड प्रेशर को कम करता है और आपके रक्त वाहिका तंत्र को सुधारता है। ये आपके दिल की स्वास्थ्य की रक्षा करने के सर्वोत्तम तरीकों में से एक है। और इसके अलावा बाजरा में प्लांट लिग्नांस पाया जाता है जो कि हमारे पाचन तंत्र में माइक्रोफ्लोरा द्वारा एनिमल लिग्नांस में बदल जाता है और ये एनिमल लिग्नांस कुछ पुरानी बीमारियों जैसे कि कैंसर और दिल के रोग से बचाने में मदद करता है। साथ ही साथ दोस्तों बाजरा जो है ये कोलेस्ट्रॉल के लिए फ़ायदेमंद है। कोलेस्ट्रॉल हमारे दिल के स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता है। बाजरा में फाइबर का मात्रा उच्च होती है जो कि कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है। फाइबर जो है ये वास्तव में शरीर से खतरनाक खराब कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल को समाप्त करता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल यानी कि एचडीएल के प्रभाव को बढ़ाता है। साथ ही साथ दोस्तों ये डायबिटीज़ में भी फ़ायदेमंद है। डायबिटीज़ दुनिया भर में लाखों लोगों में पाई जाने वाली एक आम बीमारी है। बाजरे में मैग्नीशियम पाया जाता है जो कि टाइप टू डायबिटीज़ को कम करने में मदद करता है। मैग्नीशियम एक ऐसा महत्वपूर्ण खनिज है जो कि शरीर में इंसुलिन और ग्लूकोज रिसेप्टर की क्षमता बढ़ाने में मदद करता है। और एक स्टडी में देखा गया है कि मैग्नीशियम युक्त आहार का सेवन नहीं करने वालों की तुलना में मैग्नीशियम युक्त आहार का सेवन करने वाले लोगों के डायबिटीज़ में तीस प्रतिशत कमी हुई।
साथ ही साथ दोस्तों, बाजरा जो है ये पाचन को भी बढ़ाता है। बाजरे में फाइबर पाया जाता है जो कि हमारी जठरांत्र प्रणाली को स्थानांतरित करने में मदद कर सकता है और कब्ज़, अतिरिक्त गैस, पेट फूलना और ऐंठन जैसी समस्याओं को समाप्त करने में मदद करता है। पाचन प्रक्रिया को नियंत्रित रखने से शरीर में पोषक तत्वों को बनाए रखने में भी सुधार होता है। नियमित पाचन और शरीर से विषाक्त पदार्थों के निकलने से गुर्दे, जिगर और प्रतिरक्षा प्रणाली के स्वास्थ्य में सुधार होता है, क्योंकि इन अंगों का शरीर की चयापचय गतिविधियों से काफ़ी निकटता से संबंध है। साथ ही साथ दोस्तों, ये कैंसर के लिए भी गुणकारी है। हाल के अनुसंधान ने ये खुलासा किया है कि फाइबर का सेवन महिलाओं के स्तन कैंसर को होने से रोकने के सर्वोत्तम और सबसे आसान तरीकों में से एक है। महिलाओं का हर रोज 30 ग्राम फाइबर से अधिक सेवन करने से 50% से अधिक स्तन कैंसर की संभावना कम हो सकती है और इसीलिए महिलाओं को बाजरा का सेवन करना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों, बाजरा जो है ये विषाक्त पदार्थों को दूर करने में फ़ायदेमंद है। बाजरे में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट कैंसर पैदा करने वाले फ्री रेडिकल्स के प्रभाव को नष्ट करने के अलावा शरीर से, खास करके किडनी और लिवर से अन्य विषाक्त पदार्थों को साफ करने में मदद करते हैं। बाजरे में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट जैसे कि क्वेरसेटिन, करक्यूमिन, इलेजिक एसिड और कैटिन्स होते हैं और ये एंटीऑक्सीडेंट उचित मल त्यागने और एंजाइमिक गतिविधि को नष्ट करने के माध्यम से इन अंगों को गंदगी और विषाक्त पदार्थों से मुक्त करने में मदद करते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, ये अस्थमा में उपयोगी है। अनुसंधान में देखा गया है कि जो लोग बचपन से अस्थमा से पीड़ित हैं उनके लिए बाजरा लाभदायक है और ये अस्थमा को विकसित होने से भी रोकता है। अनुसंधान में ये भी देखा गया है कि जो बच्चे बाजरा का अधिक सेवन करते थे उनमें गड़गड़ाहट और अस्थमा के हमले कम हो गए थे। गेहूं की एलर्जी से अस्थमा और गड़गड़ाहट की परेशानी हो सकती है, लेकिन बाजरे के साथ ऐसा नहीं है, इसके कोई नकारात्मक प्रभाव भी नहीं है। साथ ही साथ दोस्तों, वज़न कम करने के लिए भी ये लाभकारी है। बाजरे में ट्रिप्टोफैन होता है जो कि एक एमिनो एसिड है और ये भूख को कम करता है और इस प्रकार वज़न को कम करने में मदद करता है। ये धीमी गति से पचता है जिससे कि लंबे समय तक पेट भरा हुआ महसूस होता है। बाजरे में अधिक मात्रा में फाइबर पाया जाता है और इसे कम मात्रा में खाने से ही हमारा पेट बढ़ जाता है, जिससे कि हम ज़्यादा खाने से बच जाते हैं। जो लोग अपना वज़न कम करना चाहते हैं उन्हें अपने भोजन में मुख्य रूप से इसे शामिल करना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों, ये नींद के लिए भी फ़ायदेमंद है। बाजरा में ट्रिप्टोफैन पाया जाता है जो कि शरीर में सेरोटोनिन के स्तर को बढ़ाता है और सेरोटोनिन तनाव को कम करने में मदद करता है और इसीलिए हर रात बाजरा के दलिया का एक कप सेवन करने से शांतिपूर्ण नींद प्राप्त करने में मदद मिल सकती है। साथ ही साथ दोस्तों, त्वचा के लिए भी बाजरा जो है ये फ़ायदेमंद है। बाजरा में एमिनो एसिड पाया जाता है जिसे एल लाइसिन और एल प्रोलिन कहा जाता है और ये शरीर में कोलेजन निर्माण करने में मदद करते हैं जो त्वचा के टिश्यूज़ को संरचना देते हैं। और इस प्रकार बाजरा खाने से त्वचा का कोलेजन स्तर मजबूत होता है, जिससे कि त्वचा के लचीलेपन में सुधार होता है और झुर्रियाँ भी कम होती है।
बाजरा में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट तनाव से लड़ने और शरीर में फ्री रेडिकल्स के प्रभाव को बेअसर करते हैं और ये त्वचा पर उम्र बढ़ने के संकेतों को रोकने में मदद करते हैं और ये त्वचा की कोशिकाओं को फिर से जीवंत करके त्वचा के उचित स्वास्थ्य को बनाए रखते हैं। बाजरा में यूबिक्विनोन पाया जाता है, जिसका उपयोग चेहरे पर झुर्रियों को कम करने के लिए सौंदर्य उत्पादों में भी किया जाता है। बाजरे में सेलेनियम, विटामिन सी और विटामिन ई पाया जाता है, जो कि सूरज से क्षति और त्वचा के कैंसर से त्वचा की रक्षा करते हैं। सूर्य की क्षति त्वचा को सुस्त और बेजान बनाती है और ये पोषक तत्व त्वचा की नई कोशिकाओं के निर्माण में मदद करते हैं, जिससे कि त्वचा अधिक उज्जवल दिखाई देती है और ये सूर्य की क्षति के कारण झुर्रियों को कम करने में भी मदद करते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, बाजरा जो है ये बालों के लिए भी उपयोगी है। बाजरा जो है ये प्रोटीन में समृद्ध होता है और बाल झड़ने से पीड़ित लोगों के लिए प्रोटीन अत्यधिक जरूरी पोषक तत्व है। स्वस्थ बालों के लिए प्रोटीन का पर्याप्त मात्रा में सेवन करने की आवश्यकता होती है और बालों की कोशिकाओं के भीतर पाया जाने वाला प्रोटीन कैरोटीन के रूप में जाना जाता है, जो कि बालों के प्रत्येक किनारे की संरचना में मदद करता है। प्रोटीन की कमी बालों के झड़ने का कारण बन सकती है और बाजरा का पर्याप्त सेवन बाल को मजबूत करता है और झड़ने से रोकता है। बाजरा में मैग्नीशियम पाया जाता है, जो कि सिर में सूजन, एक्जिमा, छाल रोग और रूसी के उपचार में मदद करता है। बाजरा का सेवन समय से पहले गंजेपन के इलाज के लिए भी फायदेमंद है और बाजरा का सेवन चयापचय सिंड्रोम में सुधार करने में मदद करता है और समय से पहले गंजेपन से भी बचाता है। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि बाजरा के नुकसान क्या होते हैं। तो दोस्तों, बाजरा के वैसे तो कोई ज़्यादा हानिकारक प्रभाव नहीं है, फिर भी बाजरे को ठीक से पचाने और संसाधित करने में अत्यधिक समय लगता है, जो कि हानिकारक हो सकता है। बाजरा में गोइटेरोजेनिक पदार्थ की छोटी मात्रा होती है, जो शरीर में आयोडीन अवशोषण को रोकती है, जिससे कि घेंघा और अन्य थायराइड की समस्याएं होती है। भोजन में गोइटेरोजेनिक आमतौर पर खाना पकाने से कम होते हैं, लेकिन बाजरा को पकाने या गर्म करने से गोइटेरोजेनिक का प्रभाव बढ़ जाता है और इसीलिए हाइपोथायरॉयडिज्म से पीड़ित लोगों को बाजरे के सेवन के साथ सावधान रहना चाहिए। तो दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.